हेलो पढ़ाई करने वाले मित्रों, learning platform visual art and GK tutorial पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आजकल जो कला परीक्षा में पूछे जा रहे हैं प्रश्न चित्र दिखाकर, उसके बारे में ये श्रृंखला शुरू की है मैंने, क्योंकि सिर्फ कलाकार का नाम या माध्यम या चित्र का टाइटल ही नहीं, उस पर कई तरह के प्रश्न बनते हैं जो अब पैटर्न में पूछे जा रहे हैं, तो उसी पर आधारित ये श्रृंखला है। आई होप ये आपको पसंद आएगी। अगर पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो जुड़ने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो आइए देखते हैं कुछ चित्रों और मूर्तिकला का परिचय। ये है भारत का राष्ट्रीय प्रतीक इंडियन एम्बलम, जिसमें कि बने हुए हैं ऊपर चार शेर जो चार दिशाओं में अपना शीर्ष जिनका है। इसके नीचे बने हैं चार पशु और बीच में बना है अशोक चक्र, जो कि धर्म चक्र से लिया गया है। बुद्धिस्ट में चौबीस लाइंस हैं। साथ ही इसमें बने हुए हैं चार जानवर, जो कि है बेल यानी कि बुल, हार्ड वर्क का, हॉर्स है लॉयल्टी स्पीड एनर्जी का, और इसके पीछे बने हैं लॉयन और एलिफेंट, और नीचे लिखा है इसमें सत्यमेव जयते, जो कि मुंडक उपनिषद से लिया गया है वाक्य सत्यमेव जयते। ये है भारत का राष्ट्रीय प्रतीक। ये चित्र है नंदलाल बोस जी द्वारा निर्मित शिव का विषपान, जिसे उन्होंने वॉश टेक्निक में बनाया था 1912 में, 1912 में। नंदलाल बोस जी जो कि बंगाल शैली के कलाकार थे और अवनींद्र नाथ टैगोर जी के शिष्य थे। इनका समय काल था 1882 से 1966। भारत सरकार द्वारा इन्हें पद्म विभूषण सम्मान दिया गया था 1954 में। ये चित्र जो है शिव का विषपान, इसका जो कलर है मेन वो पीला रंग है, येलो कलर इसमें ज़्यादा यूज़ किया गया है, जिसमें कि शिव अपने दाएं हाथ में विष का प्याला लिए हुए हैं। जब चित्रों को थोड़ा डिटेल में पूछा जाता है तो कई बार चित्रों के बारे में ये पूछ लिया जाता है कि कौन सा रंग ज़्यादा यूज़ हुआ है, तो इसमें पीला रंग यानी कि येलो कलर ज़्यादा यूज़ किया गया है, जिसमें कि शिव जी के दाएं हाथ में विष का प्याला है। ये वॉश टेक्निक का चित्र है।
ये मूर्ति शिल्प है देवी प्रसाद राय चौधरी द्वारा निर्मित शहीद स्मारक। इसका टाइटल है शहीद स्मारक। यह पटना सचिवालय के बाहर स्थापित किया गया है। इसका माध्यम कांस्य है। ये कांस्य मूर्ति शिल्प है और इसमें सात आदमी बने हुए हैं। सात मानव आकृतियाँ हैं जो धोती कुर्ता पहने हुए हैं, जो विरोध में आगे बढ़ रहे हैं। पहला व्यक्ति अग्रणी स्थिति में एक झंडा थामे हुए है जो गंतव्य की ओर इशारा कर रहा है और अपने साथियों से उसका अनुसरण करने का आग्रह कर रहा है। उसके पीछे तीन आदमी गिरते हुए प्रतीत हो रहे हैं। इस मूर्ति शिल्प को भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद अक्टूबर 1956 में सार्वजनिक दृष्टि के लिए खोला गया था, यानी कि इसे स्थापित किया गया था पटना सचिवालय के बाहर 1956 में। जिसका टाइटल है शहीद स्मारक, जो बना है कांस्य माध्यम में डीपी राय चौधरी जी द्वारा निर्मित। ये चित्र है नंदलाल बोस जी द्वारा निर्मित टिलर ऑफ द सोइल, यानी खेत जोतने वाला या मिट्टी जोतने वाला जिसे कहा जाएगा। इसे उन्होंने 1938 में बनाया था, 1938 में बनाया था। ये चित्र टेम्परा ऑन पेपर है। नंदलाल बोस जी जिनका जन्म हुआ था 3 दिसंबर 1883 को खड़गपुर में, और इन्हें पद्म विभूषण सम्मान प्राप्त हुआ था 1954 में। उनका बनाया हुआ चित्र है ये टिलर ऑफ द सॉइल, जो टेम्परा माध्यम में है। यह नटराज मूर्ति शिल्प है जो कि चोलकालीन है और यह बनाया गया है लोस्ट वैक्स टेक्निक से ब्रॉन्ज यानी कि कांसे में। इसमें नटराज अपने दाएं हाथ में डमरू और दूसरे दाएं हाथ उनका अभय मुद्रा में है, ऊपरी बाएं हाथ में ज्वाला है और दूसरा बायां हाथ उनका डोल हस्त मुद्रा में है। यह लोस्ट वैक्स तकनीक से बना है जिसका समय 12वीं शताब्दी है। इसमें नटराज अपने दाएं पांव के नीचे अपस्मार पुरुष को दबाए हुए हैं जो कि बुराई का प्रतीक है। भारत में तीन प्रमुख नटराज मूर्ति शिल्प हैं जो कि है चिदम्बरम में थलई नटराज मंदिर में, दूसरा है कोनेर राजपुरम में जो कि उमा महेश्वर मंदिर है, और तीसरा है तंजावुर में जो कि यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल में शामिल है, वह है बृहदेश्वर मंदिर। वो तीनों ही चोलकालीन है और ये 9 से 12वीं शताब्दी के मध्य बने थे।